ओके तो यार तुमने इस वीडियो के टाइटल पर इसी लिए क्लिक चया क्यों कि तुम जानना चाहते हो कि यार दा हार्श रियालिटी ऑफ ले ँव्डृ मैंनीолुईवरसिती नि तुम जानना चाहते हो कि एक्ट्वल रयालिटी क्या है yardart के कहीं बात ये असली में ऐसा सचाई है कि नई ऐसा दिल्कुल पूरा नहीं है क्योंकि देखो या इस college में हाँ drugs की है बातें लेकिन सारे बच्चों के उपर depend करता है कौन बच्चा कैसा है सारी बच्चे वैसे नहीं होते हर college में कुछ बच्चे होते हैं जो इन चीजों में ज्यादा उलजे रहते तो अगर ये parents मेरी वीडियो देख रहे हैं तो parents को यही guidance रहे हैं कि अगर आपको पता है कि आपका बच्चा हाथ से निकल सकता है यानी कि प्लेस्मेंट्स, MIT की प्लेस्मेंट्स के बारे हम बात की जाए, तो यहां की प्लेस्मेंट्स बहुत अच्छी रहती है, यहां के ऐलमनाई बेस्ट बहुत अच्छा है, लेकिन एक चीज बहुत बुरी है, इस कॉलेज में प्लेस्मेंट्स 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 यहाँ पर कॉलेश का भूछ बहुत ही जयाता है तो दिक्कत बस यह होती है कि यार मास रिकूटर जो थोड़े बहुत बच्चों को लेकर जाते हैं तो बच्चों को चार-पांच साल लग जाता है अपनी फीज करने में वैरी हाई फीस तो यार इस college का बहुत सही है सब कुछ ठीक है लेकिन फीस के मामले में बहुत जादा भ धाना चलब हो तो प्रावेट कोलेई बहुत ज़ादा है इसकी अप्रोक्सिमेटली 17-18 लाग तो तुम्हें उनको loan लेकर कहीं करना पड़ेगा और loan लेकर के इतनी ज़्यादा में BTEC करना I don't know कि यार ये वर्थ इट होगा तुम्हारे लिए तो इसलिए अगर तुम्हारे पास है पैसा और तुम जा सकते हो इसमें तो I don't say कि मत जाओ Administrations तो यार यहाँ पर क्या दिक्कत है Administrations की यह बताता हूं यहां के जो यार टीचर्स और जो इनका यह होता है उसमें थोड़ा बहुत प्रॉब्लम रहती है यह लोग तुम्हें अच्छे से ट्रीक नहीं करते यह थोड़ा सा होते हैं अप्टू दे पॉइंट नहीं होता इड्मिनिस्ट्रेशन लेवल का ठीक है तो यह ब्राद ध्यान भी रखने वाली बात हैं छोटी छोटे चीजें यह सब इनको भी तुम्हार एमाइटी यूनिवर्सिटी में जा रहे हो तो बिल्कुल इन चीजों को ध्यान रखना अटेंडेंस की बाद जहां तक आई तो तुम्हें लगे कि यार इस कॉलेज में अटेंडेंस की तो कोई ज्यादा दिक्कत होगी नहीं लेकिन हां बहुत ही ज्यादा दिक्कत है वैसे प्राइवेट को लिए तो यहां पर भी वही हाल है ऐसा है कि बच्चों के अगर 71, 72 प बहुत ही ज़्यादा कौन से से अटेंडेंस को ले करके तो अगर इस कॉलेज में तुम जा रहे हो तो यह जरूर ध्यान में रखके जाना कि अपनी सही रखो और कम्प्लीट रख है कि यह पीए है कि अगर नौर्मल तुम गवर्मेंट कॉलेज की तरफ देखो गए तो इस से थोड़ा जादा तो है कि जैसे प्राइवेट कॉलेज के होते हैं लेकिन उतना जादा भी नहीं जैसे कि इससे पहले मैंने ने वी यई यह नहीं देखू रहनां वहां तो उतना ज्यादा भी हेक्टिक सेड्यूल यहां पर नहीं रहता है ऐसी मित फैला रखाए को ज्यादे है कि सीजन यह बहुत ही छोटा से एक पॉइंट है देखो वैसे तो वहां पर बड़ा अच्छा माहौल रहता है मतलब तुम्हें हर मौसम में बहुत अच्छा लगेगा बहुत ही बड़ी हमाहौल रहता है लेकिन एक रहीनी सीजन जब आता है तो तुम्हें दिक्कत जहलने को पड़ सकती है जो वहां के बच्चे उन बच्छों ने बताया था मुझे कि वहां पर यह प्रॉब्लम बहुत ज्यादा है कि यह रहीनी सीजन के टाइम पर दिक्कत उन्हें हो देशिक रहता है और तुम्हें अच्छा मिल जाता है प्लेश्मेंट प्लेश्मेंटश्य द्यूस्य वहां पर बंचाने यहां के chybawr सबमिया है। तो तुम इस college को ले सकते हो और बहुत इस चीज़े लेकिन यह जो realities मैंने तुम बताई यह सारी को ध्यान में रखना अगर तुम किसी भी college में जा रहे हो अब मुझे कोच कहते हैं कि यार आप यह नहीं बताते कि इस college की अच्छाईयां क्या है उस देखो यार मैं पहले एक विकार वाली बनाता हूं कि इसकी reality क्या है उसके बाद हम अच्छे वाले पर भी चलेंगे तो अगर तुमने वियाइटी वेल लोर की नहीं देखी है harsh reality जा करके अभी देखो यह रही harsh reality और अगर तुमने नहीं देखी हमारी top 10 private universities तो वह जा करके तुम देख सकते हो